Hi everyone, my name is Deepak Gupta. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फाइनली कीवर्ड के बारे में, राइट। प्रीवियस वीडियो में हमने डिस्कस किया था nested try catch block with example हमने कवर किया था। अगर जहां आपका छूट गया था प्रीवियस वीडियो एक बार देख लो, right, very very important for the interview purpose. चलो हम बात करते हैं फाइनली कीवर्ड के बारे में। पहले डेफिनेशन देखो, मैंने यहाँ पे डेफिनेशन लिखा है, थ्योरेटिकल समझ लो, फिर फोर फाइव एग्जाम्पल हम लोग कवर करने वाले हैं, ठीक है। देखो, finally keyword is used in association with a try catch block to define a block of code, ठीक है, that will be executed whether an exception is throw or not. मतलब Finally block को आप try-catch के साथ यूज कर सकते हो या finally block को आप try with finally use कर सकते हो, ठीक है ना। तो बेसिकली ट्राई के अंदर एक्सेप्शंस आपका आया, वो हैंडल हो या ना हो catch block में, Finally block ऑलवेज एग्जीक्यूट करेगा। Finally block के अंदर जो भी कोड लिखोगे ऑलवेज एग्जीक्यूट करेगा, ठीक है, डन। तो नेक्स्ट पॉइंट लिखा है, देखो, finally block is always executed whether an exception is handle और नॉट। आई होप क्लियर है, ठीक है ना। एग्जाम्पल के थ्रू हम कवर करेंगे और भी क्लियर हो जाएगा। देखो मैंने सिंटेक्स लिखा है ट्राई ब्लॉक, यहाँ तो आपको पता है रिस्की कोड लिखते हैं, ठीक है। चलो अब यहाँ पे हमने कैच में जो भी एक्सेप्शन आएगा उसका मैंने यहाँ पे बताओगे एक्सेप्शन का नेम और रेफरेंस नेम, ठीक है, clear point. Handling code, then finally block. ये Finally block के अंदर आपका जो भी कोड रहेगा, यहाँ पे एक्सेप्शन आपका हैंडल हो या ना हो, Finally block ऑलवेज एग्जीक्यूट करेगा। हम दो चार पांच एग्जाम्पल कवर करेंगे, आपको क्लियर हो जाएगा। एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट देखो पहले, ठीक है, सारे पॉसिबिलिटीज हम देखने वाले हैं। चलो मैं इसको सेव कर लिया, फाइल का नेम दे दिया फाइनली डॉट Java. मैंने एक क्लास बना लिया, तो मैं यूजर से इनपुट कराऊंगा, तो मैं यहाँ पे इंपोर्ट कर लेता हूँ Java dot util dot scanner class, ठीक है। देन क्लास बना लिया मैंने यहाँ पे, क्लास का नेम दे दिया मैंने यहाँ पे Finally block, कुछ भी दे सकते हो, Finally block क्लास का नेम, देन मेन मेथड। चलिए अब मैं यहाँ पे ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लेता हूँ स्कैनर का, क्योंकि यूजर से इनपुट करवाऊंगा मैं कुछ, तो मैं विदाउट स्कैनर भी बना सकते हो, ऐसा कुछ नहीं। सिस्टम डॉट इन। अब मैंने यहाँ पे ट्राई ब्लॉक में ने यहाँ पे लिखा, मैंने एक मैसेज दिया यूजर को system dot out dot print L N कि आप कोई नंबर इंटर करो, राइट, इंटर अ नंबर, ऐसा कुछ मैसेज दे दिया।
यूजर जैसे इनपुट किया, हम इसको क्या करेंगे, एक वेरिएबल में रख लेंगे, इंट टाइप का a variable equal to input dot next int, integer type का। चलिए अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, यहाँ पे प्रिंट करवा देता हूँ system dot out dot print L N ten divide by A. A में जो भी हम लोग वैल्यू इनपुट करेंगे उसके साथ डिवाइड कर देंगे, ठीक है ना। Then catch block, catch, and then यहाँ पे मैंने दे दिया अर्थमेटिक exception ए ई, ठीक है, कुछ भी दे सकते हो रेफरेंस नेम। Then मैं इसको यहाँ पे प्रिंट करा देता हूँ system dot out dot print L N A E. चलिए एंड then उसके बाद मैं यहाँ पे कर दिया finally block, finally block, और इसके अंदर मैंने यहाँ पे प्रिंट करा दिया system dot out dot print L N. मैं यहाँ पे लिख देता हूँ finally block ही लिख देता हूँ, ब्लॉक। क्लियर है point. And then after that मैं यहाँ पे लिख देता हूँ रेस्ट ऑफ द कोड, ताकि हम चेक करेंगे कि नॉर्मली ये टर्मिनेट हो रहा है या एबनॉर्मली, ठीक है ना। यहाँ पे लिख देता हूँ रेस्ट ऑफ द कोड, ऐसा कुछ लिख दिया। चलिए क्लियर है पॉइंट, डन। अब रेडी हो गया हमारा प्रोग्राम, तो हम कंपाइलर ओपन कर लेते हैं। एंड मेरा जो फोल्डर है वो है डेस्कटॉप पे, तो सी डी डेस्कटॉप पे चले जाता हूँ। सी डी Java नाम का फोल्डर है, Java, सी डी Java, ठीक है। And then Java C file का नेम है मेरा finally डॉट Java. चलिए कंपाइल करते हैं। देखो कंपाइलर एरर आ गया, तो सिस्टम डॉट इन हमारा क्या आ रहा है यहाँ पे, यहाँ पे देना है आपको सिस्टम डॉट इन, याद रखना, नॉट स्कैनर। चलिए तो चलिए फिर से इसको कंपाइल करते हैं। कंपाइल्स फाइन, क्लास का नेम है finally block, finally block. चलिए देखो यहाँ पे इंटर नंबर हमने टू इंटर किया, मतलब यहाँ पे हमने टेन को टू से डिवाइड किया तो कोई exception नहीं आया। तो देखो यहाँ पे फाइव आ गया आपका, कोई exception नहीं आया, finally block चला और रेस्ट ऑफ द कोड भी चला, मतलब ये नॉर्मल टर्मिनेशन हो गया। क्लियर है पॉइंट। ये है एग्जाम्पल नंबर टू, तो ध्यान देना आप लोग, एग्जाम्पल नंबर टू, इसमें मैं यहाँ पे लिख देता हूँ नॉर्मल टर्मिनेशन, नॉर्मल टर्मिनेशन, ठीक है, नॉर्मल टर्मिनेशन हो गया ये। एग्जाम्पल नंबर सेकंड देखते हैं। अब यहाँ पे exception, अब मैं यहाँ पे फिर से इसको चलाता हूँ, कंपाइल करता हूँ।
ठीक है, रन किया, कंपाइल पहले हो चुका था, मैंने जीरो दिया यहाँ पे। देखो यहाँ पे आपका exception आया, अर्थमेटिक exception. देखो exception आया लेकिन finally block चला और रेस्ट ऑफ द code भी चला, ठीक है। सेकेंड एग्जाम्पल, अगर जहाँ आपका exception ट्राई ब्लॉक के अंदर आता है तो ये क्या करेगा, कैच में ट्रांसफर कर देगा और कैच में हमने यहाँ पे प्रिंट करवा लिया है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, exception आपका आया और यहाँ पे मैंने प्रिंट करवा दिया, मतलब वो हैंडल नहीं हुआ, exception प्रिंट ही हो गया आपका, है ना। तो बेसिकली catch block के अंदर exception थ्रो हो गया, प्रिंट करवा दिया catch block के अंदर। तो ये देखो यहाँ पे आपका हैंडल नहीं हुआ, हमने यहाँ पे हैंडल नहीं सिर्फ प्रिंट करवा दिया, तो पर भी ये finally block चला। तो इसका मतलब आपका exception यहाँ पे आता है या नहीं आता है तो इसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगर जहाँ आपका exception ट्राई ब्लॉक के अंदर नहीं आता है तो catch block चेक नहीं होता है, ऑलरेडी आपको पता है, ठीक है ना। Exception आया तो catch block में आएगा और जो भी हैंडलिंग कोड लगाया होगा आपने प्रिंट करवा देगा। हमने प्रिंट करवा दिया, यहाँ पे हैंडलिंग कोड भी लगा सकते हो, हैंडल कर सकते हो, ठीक है ना। क्लियर है पॉइंट। तो चलिए, तो ये हो गया आपका, इस केस में भी आपका नॉर्मल टर्मिनेशन हो गया, ठीक है, नॉर्मल टर्मिनेशन। चलिए example number third, example number third. अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ पे हैंडल कर देते हैं। मैंने यहाँ पे हैंडल कर दिया, यहाँ पे exception आएगा ट्राई के अंदर, कैच में मैंने हैंडलिंग कोड लगा रखा है। तो चलिए देखते हैं, मैंने यहाँ पे exception आया और यहाँ पे देखो हैंडल हो गया, हैंडल हो गया तो आपका देखो नॉर्मली चल रहा है। क्लियर है पॉइंट, आई होप क्लियर है, डन। चलिए अब नेक्स्ट एग्जांपल देखो कि ये कैच मैं हटा देता हूँ, ट्राई विथ finally, क्लियर है पॉइंट। चलिए अगर जहाँ यहाँ पे आपका exception आता है ट्राई के अंदर, देखो यहाँ पे मैंने इंटर किया जीरो, तो exception आ गया, exception आया तो देखो finally block चला, देन आपका क्या आया exception, क्लियर है। And then rest of the जो कोड है वो नहीं चला, देख लो यहाँ पे रेस्ट ऑफ द कोड नहीं चला। अगर जहाँ ट्राई विथ finally यूज करते हो आप, ट्राई के अंदर अगर जहाँ exception अकर्ड हुआ तो क्या होगा, finally block तो चलेगा लेकिन रेस्ट ऑफ द कोड आपका नहीं चलेगा। तो ये हो गया एबनॉर्मल टर्मिनेशन, याद रखना। इस केस में आपका ये हो जाएगा एबनॉर्मल, एबनॉर्मल टर्मिनेशन। क्लियर है पॉइंट, आई होप क्लियर है। एग्जाम्पल नंबर फोर, ध्यान देना, एग्जाम्पल नंबर फोर, अगर मैं यहाँ पे कैच भी लिया और ये अर्थमेटिक exception है और यहाँ पे exception का नेम मैं चेंज कर देता हूँ, सपोज करो नंबर फॉर्मेट exception, ठीक है, हमने नंबर फॉर्मेट exception, तो ए ई रेफरेंस वेरिएबल है, हमने यहाँ पे प्रिंट करा दिया। तो देखो यहाँ पे जो अगर जहाँ ये exception आएगा तो ये catch block चेक होगा, क्लियर है पॉइंट। अगर जहाँ आपका exception नहीं आया तो catch block चेक नहीं होगा, क्लियर है पॉइंट, डन। चलिए अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, सबसे पहले तो मैं इसको कंपाइल कर लेता हूँ एक बार। कंपाइल्स फाइन, चला लिया, और यहाँ पे कोई exception अभी नहीं आया। देखो नॉर्मल टर्मिनेशन हो रहा है, क्लियर है पॉइंट। अब मैं यहाँ पे exception दे रहा हूँ, तो देखो इस केस में क्या हो रहा है, देखो exception आया और यहाँ पे मैच नहीं किया, तो मैच नहीं किया तो बेसिकली यहाँ पे मैच नहीं किया तो ये आपका चेक, जब मैच ही नहीं किया तो ये यहाँ पे आया लेकिन मैच नहीं हुआ, तो हुआ क्या, ये आपका हो गया एबनॉर्मल टर्मिनेशन, मतलब कैच के अंदर चेक ही नहीं हुआ, वो जो हमने जो exception दिया मैच ही नहीं हुआ, तो चेक कैसे, चेक किया तो मैच ही नहीं हुआ, तो ये आपका चला ही नहीं, तो ये आपका नहीं चला तो इसका मतलब Finally block चलेगा and then rest of the code आपका नहीं चलेगा। देखो रेस्ट ऑफ द कोड आपका देखो नहीं चला है, Finally block चला है, रेस्ट ऑफ द कोड नहीं चला है। तो इस केस में भी अगर जहाँ आप ऐसा करते हो तो आपका हो जाएगा एबनॉर्मल टर्मिनेशन, याद रखना, क्योंकि exception जो आता, जो अर्थमेटिक आता है यहाँ पे बेसिकली आता क्या आया है, अर्थमेटिक आया है और यहाँ पे हमने exception का नेम कुछ और दे दिया, तो इस केस में भी आपका क्या रहेगा, एबनॉर्मल टर्मिनेशन, ठीक है। तो ये चीजें याद रखिएगा। एग्जाम्पल नंबर नेक्स्ट फिफ्थ है, चलिए हम नेक्स्ट बात करते हैं। अगर ये exception आपका आया, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ अर्थमेटिक, यहाँ पे अर्थमेटिक ही लिख देता हूँ, सॉरी एक सेकेंड, अर्थमेटिक exception, ठीक है। यहाँ पे exception ट्राई में आया, कैच में ट्रांसफर हो गया, ठीक है। अब मैं Finally block के अंदर भी exception देता हूँ। देखो यार मैंने यहाँ पे लिख दिया टेन डिवाइड बाय जीरो, या यहाँ पे दे देता हूँ मैं दीपक कैरेक्टर इंडेक्स फाइंड कर लेता हूँ डॉट कैरेक्ट, एंड then हमने दिया इंडेक्स नंबर ट्वेल्व पे कौन सी कैरेक्टर है, तो ट्वेल्व तो कोई भी कैरेक्टर है ही नहीं, ये इंडेक्स नंबर फाइव तक ही है, है ना। तो इस केस में क्या आना चाहिए, string index out of bounds exception. चलिए अब यहाँ पे भी exception सपोज कर लो ट्राई में आ रहा है तो कैच में ट्रांसफर हो गया, और Finally block में भी आपका exception ही आ रहा है, तो इस केस में भी आपका एबनॉर्मल टर्मिनेशन रहेगा। देखो चलिए एक बार चेक कर लेते हैं, कंपाइल्स फाइन, मैंने यहाँ पे दिया आपका ट्राई में exception आया, देखो exception प्रिंट हुआ, देन आपका नेक्स्ट exception क्या प्रिंट हुआ, string index out of bounds exception, clear है पॉइंट। एंड देन देखो रेस्ट ऑफ द प्रोग्राम आपका नहीं चला, ये सब पूछा जाता है, याद रखना। ये भी आपका हो गया एबनॉर्मल टर्मिनेशन, एबनॉर्मल टर्मिनेशन।
क्लियर है? I hope clear. मैंने चार पांच एग्जांपल डिस्कस किया, I hope clear हो गया होगा आप लोग को, ठीक है ना। अब try with multiple catch block भी डिक्लेयर कर सकते हो and then finally block declare कर सकते हो, याद रखो। चलो एक, एक और एग्जांपल डिस्कस कर लेता हूँ। देखो हमने यहाँ पे छठा एग्जांपल, हम क्या करते हैं, यहाँ पे मैंने किया एक और catch block. चलिए मैंने यहाँ पे catch block डिक्लेयर किया और यहाँ पे दे दिया मैंने नंबर फॉर्मेट exception, जैसे अभी दिया था, ठीक है। तो इसको ई में रेफरेंस वेरिएबल नेम दे दिया और यहाँ पे दे दिया अर्थमेटिक। क्लियर है पॉइंट? डन। अब यहाँ पे कोई exception मैं नहीं दे रहा हूँ, यहाँ पे सिर्फ मैं मैसेज दे देता हूँ finally block. चलिए कंपाइल करता हूँ इसको। चलिए इस केस में देखिए क्या होता है, कंपाइल्स फाइन। अब मैंने यहाँ पे जीरो इंटर किया तो देखो यहाँ पे जीरो इंटर किया, अर्थमेटिक exception आया एंड then finally block चला, रेस्ट ऑफ द कोड चला। इसका मतलब क्या हुआ, देखो ये वाला चेक किया तो ये मैच नहीं हुआ, तो मैच नहीं हुआ तो ये वाला catch block मैच हो रहा है। यहाँ पे क्या हो रहा है, exception आपका प्रिंट हो रहा है। यहाँ exception तो हैंडल हो रहा है ना, प्रिंट हो रहा है आपका, हैंडलिंग कोड नहीं लगा है लेकिन exception को तो मैच कर रहा है यहाँ पे, ठीक है, अर्थमेटिक exception और प्रिंट करवा रहा हूँ। तो क्या होगा इस केस में आपका ये वाली ब्लॉक चल जाएगा, मैसेज प्रिंट हो जाएगा exception, then finally block चलेगा and then rest of the code भी चलेगा। क्लियर है पॉइंट? तो ये याद रखिएगा, ठीक है। तो इस केस में आपका हो जाएगा नॉर्मल टर्मिनेशन, नॉर्मल टर्मिनेशन, ठीक है। अगर, अगर, अगर आप यहाँ पे ऐसे करते हो कि एक और exception ले लेता हूं मैं यहाँ पे system dot out dot print L N और मैंने यहाँ पे दे दिया, फाइंड कर लिया कैरेक्टर इंडेक्स नंबर सिक्स पे कौन सा कैरेक्टर है, तो सिक्स पे तो कोई कैरेक्टर है ही नहीं, फाइव पे है आपका के, तो सिक्स ऐसा कुछ है ही नहीं, जीरो से स्टार्ट होता है, ठीक है, फाइव तक है आपका के। चलिए तो अगर जो इसमें exception नहीं आया अर्थमेटिक तो ये वाला exception चेक करेगा, तब ये वाला कोड चलेगा, है ना। और यहाँ पे दे देता हूं मैं बेसिकली अर्थमेटिक exception और यहाँ पे दे दिया मैंने string, string index out of bounds exception. चलिए क्लियर है पॉइंट, डन। अब मैं फिर से इसको चलाता हूँ, देखो कंपाइल्स फाइन। अब ये देखो अर्थमेटिक में कोई exception नहीं आया, लेकिन आपका कहाँ आया, string index of bounds exception, ठीक है, सेकंड वाले में। तो देखो क्या हुआ, finally block चला, रेस्ट ऑफ द कोड भी चला। अगर जहाँ try with multiple catch block use करते हो विथ finally, तो ये भी पॉसिबल है, ठीक है ना। ट्राई के साथ दो तीन catch block आप डिक्लेयर कर सकते हो, then finally block भी लगा सकते हो। क्लियर है पॉइंट? मेरा कहने का मतलब ये था, ठीक है, I hope clear है, ठीक है। ये सब पूछा जाता है। तो इस केस में भी आपका हो गया टर-, नॉर्मल टर्मिनेशन, नॉर्मल टर्मिनेशन, क्लियर है पॉइंट? तो हमने पांच छह एग्जाम्पल क्लियर किया। आई होप कि आप लोग को क्लियर हो गया होगा। ये है एग्जाम्पल नंबर सेवन ना। चलिए, तो हमने सिक्स, हाँ सेवन एग्जाम्पल डिस्कस किया Finally Block के साथ। आई होप क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो इसको नोट कर लो, नोट करके आप क्या करो, प्रैक्टिकल करो। प्रैक्टिकल करोगे तभी कॉन्सेप्ट क्लियर रहेगा, अदरवाइज नहीं, ठीक है। क्लियर है? तो इसको नोट कर लो, नोट करके प्रैक्टिकल करो एंड लाइक करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो यार। मिलते हैं next video. Thank you, bye bye.